एक दिसम्मर दो हजार अठारा से फ्री टेलिफॉनिक सुविधा आप सभी के लिए शुरू हो रही है और इस सुविधा को पाने के लिए आपको चैनल को सस्क्राइब करना होगा बेल आइकन यानि घंडी वाले निशान को दबाना होगा तबी आप चैनल से या सुविधा मुफ्त में राप्त कर पाएंगे और अपने जो भी प्रश्ण है उनका उत्तर डारेक्ट मेरे द्वारा आपको मिलेगा यानि आमने सामने हमारी और आपकी बात होगी और मैं दूँगा आपके प्रश्णों का उत्तर और उपाय भी ऐसे बताऊंगा जिनसे आप अतिशी गर अपने जीवन के कश्टों को दूर कर सकें तो चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन के बटन को दबाएं गंडी वाला बटन दबाएं और जल्द ही वह नंबर भी आपके सामने होगा जिस नंबर पे मेरी और आपकी बात होगी बहुत जल्द नंबर भी आपके सामने होगा और दिन और समय की भी जानकारी आपके पास होगी जिस समय में आपके और मेरी बात हो सकती होगी और एक और खुश खबरी है आपके लिए हर महीने हम पांच लगी ड्रॉव को चुरेंगे जो हमारे सस्क्राइबर होंगे और उन पांच लगी ड्रॉव मेंसे जिनका भी नाम आएगा उनको हम देंगे उनकी राशी के अनुसार उनको एक लॉकेट चो लॉकेट उनके जीवन में प्रग्रती का मालग और बढ़ाएगा जीवन में चले आ रहे कस्टों को समाप करेगा और जीवन में सभी अशुब परिणाम दूर होंगे और शुब परिणाम लॉकेट के पहनते ही उनको मिलने शुरू हो जाएगे लखी सस्क्राइबरों को या पुरुसकार या लॉकेट उपहार सरूप मुफ्त में उनके घर कोरियर के दवारा भीजा जाएगा तो यदि आप वह लखी विजेता बनना चाहते हैं और आप उससे दालिट बात करके अपनी समस्याओं का हाल चाहते हैं वो भी फ्री में तो जुड़े चैनल के साथ सस्क्राइब करें बेल आइकन के बटन को तपाए नमस्कार दोस्कों एस्टोलाजर सचिक स्वागत करता हूँ आपका अभी दंदन करता हूँ आपका आपके चैनल एस्टोगनाइट पर कैसे है आप सब उमीद करता हूँ अच्छे होंगे शुभारब करते हैं आज के विशे का आज का विशे है कन्याराशी 22 से 30 सब्सक्राइब कैसा जाएगा क्या कुछ बढ़िया है नवंबर माग के इस चौते हफ़ते में आपके लिए इस विशे पे चर्चा करते हैं और वीडियो केल्ब में जो उपाय बताऊंगा उस उपाय को जुरूर सुनिएगा ताकि जो भी कष्ट हो इस हफ़ते में वासमाथ हो के आप अच्छी तरीके से यह हफ़ता बिता सके 22 तारिकों चन्रमा आपके आठवे होंगे शुरूराद आपके अच्छी नहीं हो रही है इस अपता की आपकी शिक्षा के लिए आज का दिन बेतर नहीं होगा चात्रों को विशेश सावधानी रखनी चाहिए आज के दिन और माता जी की सेहत के लिए भी आज का दिन बेतर नहीं है आपको अपनी माता जी की सेहत का भी विशेश ध्यान रखना चाहिए विशेष साभधानी रखनी चाहिए, किसी भी परकार की लापरवाही आपको भारी पढ़ सकती है और स्वर्म आपको अपनी सहर का विशेष ध्यान भरतना होगा आपको सरदर्द हो सकता है, दिमाग में चिंता हो सकती है और जिसके कारण आपका माइग्रेन भर सकता है, आधा सर का दर्द भर सकता है और बहुत पैचेरी रह सकती है आपको, तो जितना हो सके अपना सहर का ख्याल रखें अच्छा खाएं, दवाई समय पे ले, जिंता ना करें अगर जादा समस्या बढ़ रही है, तो डॉक्टर की सला तो रंत ले वहां बहुत सावधारी पुर्वब चलाएं, अन्यथा आपको चोट लग सकती है या आपको चोट मार सकते हैं, किसी भी परकार के विवाद में स्वयम को न डाले तो बहुत बहुत बहतर रहेगा, मौसमी बिवारियों से बचे तो और आपके लिए बहतर रहेगा अन्यथा आपको सर्दी खांसी जुखाम लग सकता है, और पॉलूशन का समय है, तो जितना हो सके आप पॉलूशन से बचे तो बहतर रहेगा, अब बात करते हैं, 2324 तारीक की चंद्रमा आपके नवंभाओं में होंगे या इस्तिती आपके लिए बढ़िया है, आपको बहतर आउसर परदान होंगे धन कमाने के लिए, आपका कारशेतर में दबदबा चलेगा आप अपने आपको साबित कर पाएंगे अपने कारशेतर में, नौकरी में, वेफसाय में, कि मैं जो हूँ, वो सबसे बेस्ट हूँ, ऐसा आपके अंदर ताकत होगी, एनरजी होगी, और आप अस्वाम को साबित करने के लिए पूरा प्रयास करेंगे आपकी यात्राएं बढ़ेंगी और उन यात्राओं में सफलता भी मिलेगी, विदेशों से जोडने के मौके भी मिलेंगे आपको, और जो रिष्टे विदेशों से कायम होंगे, वा बेहतर होंगे, आपको उसमें किसी भी प्रगार की हामी होने की बहुती कम संभावना बन लेंगे, आप कुछ नहीं, बिजनस प्रपोजल या पार्ट टाइंग जॉब या शॉट टाइंग बिजनस के लिए भी आपको, आपको मित्र या शोशल मीडिया के माधिम से आपको पता लग सकता है, और आपका हिर्दे जो है, बहुत खुश रहेगा, और आप बहुत प् लेंगे, और स्वैम को दी बेस्ट थाबित करेंगे एक बार फिर, और आपके जो नेर्ने होंगे, उसकी तारीफ होगी, उसके आपके सहकर्मी, आपके बॉस, तालिया बजा के आपका स्वाववत भी कर सकते हैं, और आपको छोटा मोटा एवाड धी मिल सकता है, यानि अच्छा डॉक्टर, अच्छा वैद, आयरुवेदिक वैद, यह जिस भी डॉक्टर से आप इलाज करा रहे हैं, वह आपको ऐसी दवाई लिखेते हैं, जो आपको सूट करने लगे, और आपको आराम मिलना शुरू हो जाएगा, और आप जल्थ ठीक भी हो जाएगे, आपको रातरी में दूद का सेवन नहीं करना चाहिए, इस से आपको कुछ माल से चिंताय हो सकती है, तो आप दिन में दूद पी सकते हैं, कारेशेतर में आप मेहनत के साथ साथ प्रमोशन भी पाएंगे, भाग दौर और ठकान बनी रहेगी, मेहनत होगी, ठकान तो होना निश्च होता है, और कुटुमों का साथ मिलेगा, तो कोशिश करें जब भी ऑफिस से, वैपाद से, काल चेतर से घर वापस जाए, तो घर वालों के लिए कुछ मीठा अवश्च लेके जाए, ताकि आप भी अपना मूँ मीठा करें घर जाके, घर वालों को भी खुशन परदान करे हैं, तो उनकी पसंद का कोई छोटा सा ही गिफ्ट उन्हें दे, बहुत ही बेतर रहेगा, 27 और 28 तालिप को चदुमा आपके 11 भाव में रहेंगे, लेकिन 11 भाव में साथ में होंगे राहू, तो 11 भाव लाव का भाव है, और लाव के भाव में राहू के साथ चदुमा का ब बनाने के लिए अपनी सोच सही रखनी पड़ेगा, अपनी दिमाग को शांत रखना पड़ेगा, अपनी गुस्से को शांत रखना पड़ेगा, अपनी वारी को मध्र रखना पड़ेगा, और आपको अपनी उबट वर्काउट करना पड़ेगा, अपनी जो भी आपी कमिया है उनको बहुत सुधारना पड़ेगा और आपको ऐसी गलती ना कर दें जिससे आपको हानी हो उस पे कंट्रोल करना पड़ेगा और मेहनत थोड़ी सी जाला करनी पड़ेगी तो इस अशुब दिन हो भी आप शुब बना पाएंगे और जो उपाय में आपको बता हुआ उससे जो पची कुछी अशुबता होगी वहां भी दूर हो जाएगी तो समस्दारी पूर वक आप यदि आप नेड़ने लेंगे तो आपको लाग होगा आप मूड थोड़ा खराब रहें सकता है लेकिन इस मूड को अच्छा करने के लिए आप स्वें प्रयास करें कुछ मनोरंजन वाली चीज़े देखें जब मूड खराब होता है तो आपको पॉजिटीव चीज़े सोचनी चाहिए लोगों से मिलना चाहिए अच्छा खाना चाहि और इतनी ज़्यादा मेहनत करनी चाहिए कि आपका अशुब दिन भी शुब बन जाए तो शुबता लाने का सिर्फ एकी तरीका है इश्वर में भक्ती और इश्वर से मांगे शक्ती और मन लगा के करें काम बड़ों का ले आशिवाद तो अशुब ग्रह भी आपका कुछ रही विगार पाएंगे आपको मिलेगी शुबता आज के दिन आप अपना मूड खराब करें ना दूसरों का मूड खराब करें खुद को भी खुश रखने का प्रयास करें और आपको देखके दूसरे खुश हो और परिवार के सदस से अगर इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप जो भी आपके घर में इस राशी का जातक है उसको खुश रखने के लिए आप भी थोड़े प्रयास करें ताकि अच्छे मून में वहवेक्ति आज का दिन बिता सके वैपार में थोड़ी हानी होने की संभवनाएं दिखती हैं सावधानी रखिएगा माता जी की तरफ से आपको कोई बुरी खबर मिल सकती है उसके लिए तैयार रहिएगा और अपने हिम्मत बना के रखिएगा आपकी संताज शायद आपकी बात ना माने आपकी बात का उल् बिगाड़ना और उसमें घी में आग डालना यदि आप लगने ही नहीं देंगे तो खराब रहें उसमें घी डाल ही नहीं पाएगा तो आग भलकेगी ही ही नहीं इस बात को आप समझ ले तो जतना समझेंगे उतना ही बेतर रहेगा प्रेम संबन्द वैवाहिक जीवन में थोड़ा पर मन मुटाओ हो सकता है, लेकिन सावधानी रखेंगे, ज़्यादा बहस नहीं करेंगे, थोड़ा सा मौन सरवार्त साधनम वाले नियम को चुनेंगे, चिप रहने का प्रयास करेंगे, तो उसमें भी बहुत कमी आएगी, मैं आपको डरा नहीं रहा हूँ, मैं आपको साही बाते पॉजिटिव इसलिए बता रहा हूँ, क्योंकि जीवन में इतनी नकारात्मकता वैसे ही भरी हुई है, इतने परशाद आप और हैं, और मैं अपने राशी फल में आपको और ज़्यादा डरा दूँ, और ज़्यादा नकारात्मक कर दूँ, ऐसा मेरा बिल्कुल भी उद्देश नहीं है, मैं यह चाहता हूँ, कि आप अशुब समय को भी शुब बनाने की कला को सीख जाएं, और बेहतर जिंदगी को जीएं, भाई बेहनों से थोड़ी लड़ाई जगड़ा हो सकता है, इस समय में धन की हामी हो सकती है, सहत भी परशान कर सकती है, इन सब के उपर है, आपका मनोबल, अपने मनोबल को उपर रखिएगा, आप निश्यत तोर पे खराब समय में भी, जीत कर अपना नाम ब्रौशन करेंगे, आगे बढ़ते हैं, 29-30 तारिकों चंद्रमा आपके बारवे भाव में आपको फिर से बहुत बेहतर पेड़ा नहीं देंगे, यहाँ पिर से थोड़ी सावधानी रखनी है, आपको कोई छोटी बिमारी है, यदि उसमें आपने लापरवाही बढ़ती तो वा बड़ी हो सकती है, कोई छोटी चोट है, आपने लापरवाही बढ़ती तो वा बड़ी हो सकती है, उसमें दर्द बढ़ सकता है, मौसमी बिमारीयां आपको हो सकती है, अब आप सर्दी का मौसम है, आप बाइक पे बैटके जा रहे हैं, आपने हेलमेट, मफलर कुछ नहीं बादा है, तो खांसी जुखाम आपको लग गया, तो इसमें आपकी लह परवाही है, तो थीक तरीके से खुद को ढखके जाएंगे, तो आपको कुछ नहीं होगा, थोड़ा पॉलूशन है, सुवे जब पॉलुशन कम हो जाएं, तो आपको सास की प्रॉबलम हो सकती है, तो ये सावधानिया आपको रखनी है, सामाल निरसी, और आपका पेट खराब हो सकता है, उतना ही खाएंगे, जितना आपको पच्छता हो, धन का गलत खर्च बिलकुल भी ना करें, अपने धन का बख पच्छ ना करें, एक-दो दिन रुख जाएं, समय मागें, और एक-दो दिन बाद जब शुभ समय आएगा तब गर लीजेगा, कारशेत्र में पारवारी कलह हो सकती है, आपको परशान कर सकती है, और दोनों जगे पे आशानती नहों, इसके लिए आपको स्व्यम परियास करने होंगे आपको अनित्रा की प्रॉब्लम हो सकती है आपको रात में नीद ना आए आप देर रात तक जागते रहें या नीद आ भी गई तो वो मज़ेदार नीद ना है जिससे पूरे शरीर में एनरजी आती हो या पूरा शरीर जो है वो तराव मुक्त होता हो तो जितनी अच्छी नीद होगी अधर γरात में आजब अच्छा सुए हैं तो अगली शुवे इतना ही अच्छी प्रफॉरंस काम करवाएंगे तो रात में नीद लेने के लिए आप फ़ड़ा साथ अपने आप सैर करें वयाम करें ताकि ठकें और आपको नीद आए और टेंशन नाले दिमाग टेंशन लेने से यदि आपको कुछ मिलता है तो आप ले लीजेगा मेरे अगर मुझे नहीं लगता कि टेंशन लेने से इस जीवन में किसी को एक रूपिया भी वो कमा पाया टेंशन से सिर्फ उसने अपनी हानी ही करी है तो अनिद्रा की समस्या ना बढ़े इसके लिए आपको थोड़ा ध्यान देना चाहिए वैपार में धल लगाने की बेतर इस्तिती नहीं आज का दिन ताल दें आपकी माश्री किस्तिती भंग करने की शत्रू प्रयास करेगा शत्रू आपको उपसाएगा बार बार पिंच करेगा कि आप भड़की हैं लड़ाई रगड़ा हो जाए तो शत्रू के पास हो सके तो ना जाए अगर कुछ बोलता है तो शांत हो के अपना विकल जाए वो आपको दो बाते दो किलिए के चार बोलतेगा बढ़ाई के चेतर में वैपार के चेतर में आपके लिए बहुत बढ़िया है और मुकदमे बाजी से बचें आज के दिन आपको नुकसान हो सकता है और लखी डेट इस महीने की रहेंगी 23 और 24 और आपके लिए अशुब डेटे रहेंगी 22 तारिक, 27 तारिक, 28 तारिक, 39 तारिक, 30 तारिक और मिली जुदी जो डेटे रहेंगी वारेंगी 25 और 26 तो शुब दिनों में शुब काम करें अशुब दिनों में और महनत करके अशुबता को गम करके अपनी महनत को बढ़ा दें तो अशुब दिन भी शुब हो जाएगा और जो मैं आपको उपाया बताने वाला इसको करने से बची कुछी कसर भी पूरी होके हर दिन आपका तो उपाय नमबर एक आपको अशुप तारीक में रात्री में दूद उबा दूद से बनी वस्तूमों का प्रयोग नहीं करना है नमबर दो अपनी माता जी को खुश करने का पूरा प्रयास करें उनका आशिरवाद ले अगर माता जी आपसे दूर रहती है तो फोन पर ही चरह निश्पाश कर ले लेकिन करें जरूर और यदि माता जी आपके साथ नहीं है तो मन ही मन का आशिरवाद लेकर भी आप अपने काम में आगे बढ़ सकते हैं अगर माता की उम्र के समान कोई में बहिला आपके घर परिवार में है तो उनका आप आशिरवाद ले सकते हैं शिव जी को दूद्वा पानी मिलाकर अमशेक करें सारे कश्ट दूर होंगे यदि आपने यह तीन उपाय कर लिए और जो बाते मैंने आपको बताई है यदि आपने उस तरीके से अपना यह सकता हब बिताया तो दिश्चित तोर पे आपको बेहतर प्रणाम मिलेंगे और कोई भी आपको अशुक प्रणाम नहीं मिलेगा तो चैनल को सस्क्राइब करें बेल आइकन के बटन को दबाए हरी हूं नमस्कार